Hello friends, welcome to Shilpa's channel. आज हम आपके लिए लेके आए हैं Gujarat के Surat के famous Rasiya Patra, जिसे हम अरबी के पत्तों में से बनाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं रेसिपी। तो इसके लिए हमें ये अरबी के पत्ते लिए हैं, इसे अच्छे से धो के पोंछ लिए हैं और पानी सूखने के बाद इसकी डंठलें हम निकाल लेंगे। ये निकालना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इसकी वजह से हमें खाने के बाद Gale Mein kharish रह सकती है। तो आप ब्लेड या चाकू की मदद से इसे इस तरह से सारी डंठलें निकाल लें और बड़ी आसानी से डंठलें निकल जाती है। अब यहाँ पे हम एक बाउल लेंगे और ये हमने बेसन छान के लिया है, लगभग दो कप बेसन है, उसे ऐड करेंगे और उसके अंदर अब हम मसाले करेंगे सारे। उसमें हमने one teaspoon red chilli powder लिया है, हल्दी है हाफ टी स्पून, गरम मसाला पाउडर हाफ टी स्पून, धनिया जीरा पाउडर टू टीस्पून और अजवाइन वन टीस्पून और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। साथ में हमने ये दो चम्मच गुड़ ऐड किया है, जिसे हमने बारीक काट लिया था ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए इसमें। साथ में हाफ टी स्पून हींग ऐड की है और पानी थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका बैटर बना लेंगे और हमारा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा इससे। तो इसे अच्छे से चलाते हुए इस तरह से बैटर बना लेंगे। ये ज़्यादा गाढ़ा और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, इस तरह की कंसिस्टेंसी रखनी है इसकी कि जिसे हम पेस्ट की तरह पत्तों पे लगा सकें। और साथ में हमने ये दो टेबलस्पून इमली की चटनी ऐड की है। इमली की चटनी डालने से हमें Gale Mein kharish नहीं लगेगी, इसलिए इसमें खटाई डालना जरूरी। अब मैंने दो टेबलस्पून नारियल का बुरादा ऐड किया है इसमें और मिक्स कर लेंगे अच्छे से। आप यहाँ खटाई के लिए इमली के बदले आप नींबू का जूस भी इस्तेमाल कर सकते हो। और ये सारे पत्ते मैंने इस तरह से डंठलें निकाल के रेडी कर लिए हैं। तो अब हम इसको रोल बनाएंगे। तो हम किचन टॉप पर ही इसे करेंगे, आप बड़े से प्लेट में या थाली में भी कर सकते हो। मुझे इस तरह से ज़्यादा बेटर लग रहा है। तो ये किचन पहले साफ़ करके हम इसके ऊपर इस तरह से पत्ते रखेंगे और ये जो हमारा बैटर जो बेसन का बनाया हुआ है उसे इस तरह से अप्लाई करेंगे पत्तों पे।
उसके ऊपर हम दूसरा पत्ता रखेंगे इस तरह से। कोने एक पत्ते के इस तरह से बाहर रखना है और दूसरा का सामने की तरफ से रखना है। और इसी तरह पत्ते की उल्टी साइड पे हम इस तरह से बेसन लगा लेंगे। और बेसन अच्छी मात्रा में लगाना है, नहीं तो आपके पत्ते पत्ते ही लगेंगे और बेसन का टेस्ट नहीं आएगा। तो अच्छे से बेसन लगाए सब जगह। अगर आपके पत्ते कोई टूट गए हैं डंठल निकालने टाइम तो भी कोई बात नहीं, इसे आप इस तरह से अरेंज करके उसके ऊपर बेसन लगा ले। और इसको इस साइड में से इस तरह से फोल्ड करना है। दोनों साइड से इस तरह से फोल्ड कर ले ताकि हमारा बे, बेसन जो है वो अंदर अच्छे से सेट हो जाए और इसे बॉईल करते टाइम बेसन बिल्कुल भी बाहर ना निकले। और इसका इस तरह से टाइट रोल बना लेना है और बीच बीच में भी बेसन लगाते रहना है इस तरह से। तो इस तरह से हम बाकी बचे पत्तों का भी इस तरह से रोल बना लेंगे। पत्तों की साइज़ के हिसाब से आपके रोल छोटे या बड़े बनेंगे। तो ये देखिए रोल बन के रेडी है। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस तरह से मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबाइए ताकि आने वाले मेरे सारे वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। और ये मैंने एक कुकर में पानी रख लिया है और उसके अंदर स्टैंड रख लेंगे। और ये हमने सारे पत्ते इस तरह से कुकर के डब्बे में ही रख लिए हैं। आप अगर स्टीमर में बनाना चाहते हो तो उसमें भी बना सकते हो, लेकिन कुकर में बहुत जल्दी बॉईल हो जाएंगे।
तो हमने ये पत्तों के रोल इसमें अंदर रख लिए हैं। कुकर का ढक्कन बंद करके इसकी तीन विसल आने तक हम पका लेंगे और कुकर ठंडा होने के बाद इसे हम निकालेंगे। तो ये हमारा कुकर ठंडा हो चुका है और इस रोल को हम बाहर निकाल लेंगे। आपके रोल छोटे और बड़े पत्तों के हिसाब से बनेंगे। अगर पत्ते छोटे हैं तो वो छोटा रोल बनेगा और बड़े पत्ते हैं उसका बड़ा रोल बनेगा। और ये हमारे रोल अच्छे से ठंडे हो चुके हैं तो अब हम इसे इस तरह से पीस कर लेंगे। आप इसे गरम-गरम बिल्कुल ना काटें वरना आपके पत्ते टूट जाएंगे। अब हम इसको तड़का लगाएंगे, जिसके लिए एक कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच ऑयल लिया है, इसे गरम कर लिया है और उसमें एक टेबलस्पून राई, जीरा और हींग ऐड किया है। और साथ में इसमें हम एक बड़ी चम्मच तिल ऐड करेंगे। तिल फूटने पर इसमें हम एक ग्लास पानी ऐड करेंगे और यहाँ पे हम रसिया पात्रा बना रहे हैं इसलिए पानी ऐड कर रहे हैं। इसमें पानी के हिस्से की हल्दी, नमक स्वाद अनुसार और एक टी टीस्पून शुगर ऐड किया है। और अब जो ये पात्रा है हमारे बॉईल किए हुए इसे ऐड कर लेंगे और पानी सोखने तक इसे हम दो मिनट के लिए पका लेंगे। और इस तरह से हमारे एकदम सॉफ्ट रसिया पात्रा बनके रेडी हो चुके हैं। हम इसे सर्व कर लेंगे। और आप भी इसी तरह घर पे रसिया पात्रा बनाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपके पात्रा कैसे बने। और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thanks for watching.